क्वेश्चन पेपर में sentence rearrangement या रीअरेंजमेंट ऑफ पार्ट्स या पैरा जंबल, इनके क्वेश्चन को देखते ही आपकी आंखों में खुशी की चमक उठ पड़ेगी और सेकंड्स में, मुश्किल से पांच सेकंड में आप उसका करेक्ट आंसर लिखोगे। जी हां दोस्तों, क्योंकि मैं आपके लिए लेके आया हूं ऐसी कमाल की ट्रिक जो इस तरह के सभी क्वेश्चन में आपको सेकंड्स के अंदर सही आंसर देने वाली है। आप ये वीडियो देखने के बाद कहोगे कि सर माइंड खोल के रख दिया, मजा आ गया। फिर चाहे आप किसी भी एग्जाम की तैयारी करो, CUET की तैयारी करो, SSC की तैयारी करो, बैंकिंग, टेट या CAT, किसी भी लेवल के एग्जाम की अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हो तो ये वीडियो आपके लिए ही है। आइए चलिए बिना देरी शुरू करते हैं ये कमाल के वीडियो। दोस्तों ट्रिक्स बताने से पहले एक इंपॉर्टेंट बात जो आपका दिमाग खोल के रख देगी। दोस्तों ये जो क्वेश्चन होते हैं rearrangement of the sentences, para jumbling, rearranging the parts, इनका मतलब तो एक ही होता है, बस नाम अलग अलग दे दिए गए हैं। इनमें क्या होता है, इस तरह के क्वेश्चन में आपको ना कुछ सेंटेंसेस दिए जाते हैं और आपसे पूछा जाता है कि उन सेंटेंसेस का सही ऑर्डर क्या होगा, सही सीक्वेंस क्या होगा। ऑप्शंस दिए गए होते हैं, करेक्ट ऑप्शन को चूज करना होता है और आपको मार्क्स मिल जाते हैं। सभी में यही होता है, चाहे पैराजम्बलिंग कह लो, रीअरेंजमेंट रीअरेंजमेंट कह लो, रीअरेंजिंग द पार्ट्स कह लो, सब में सेम चीज रहती है। अब अब इसी क्वेश्चन को थोड़ा डिफिकल्ट बनाने के लिए क्या कर देते हैं कि वो जो सेंटेंसेस आपको दिए गए होते हैं ना, वो बड़े बड़े हो जाते हैं, वो थोड़े से मुश्किल लगने लगते हैं। लेकिन बात वही होती है, अब भी आपसे ऑर्डर या सीक्वेंस पूछा जाता है। इज इट क्लियर और नॉट? सबको क्लियर हो गया कि इसमें वैरायटी नहीं होती, बस जो लेवल होता है वो ऊपर कर दिया जाता है। मैं आपको क्या सिखाऊंगा आज, मैं आपको यह सिखाने जा रहा हूं, ये ट्रिक्स बताने जा रहा हूं कि किसी भी लेवल का अगर आपसे रीअरेंजमेंट ऑफ द सेंटेंसेस का क्वेश्चन आता है तो आप उसको करेक्टली कम समय में सेकंड्स में कैसे आंसर करोगे वो सुनो। क्लियर हो गया? आगे बढ़ सकते हैं ट्रिक्स की तरफ। दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट बात अब बताने जा रहा हूं, क्योंकि अब मैं आपको ट्रिक सिखाने वाला हूं इस तरह के सेंटेंस को सॉल्व करने की। कोई भी सेंटेंस आपके सामने हो, ट्रिक फॉलो यही होगी। क्या है ट्रिक? जब भी आप अपना पहला सेंटेंस ढूंढने जाओ कि कौन सा सीक्वेंस पहले आएगा, तो सबसे पहले कौन सा सेंटेंस आएगा, तो याद रखना जिस भी ऑप्शन में शुरुआत में ही बिकॉज आ रहा है, इन आ रहा है, या फिर ऑफ आ रहा है, या फिर कैन आ रहा है, तो समझ लेना कि ये तो मेरा ऑप्शन हो ही नहीं सकता। इन शॉर्ट मैं कह सकता हूं कि किसी भी सेंटेंस के अगर शुरुआत में कोई प्रेपोजिशन है ना, या फिर कोई कंजंक्शन है ना, या फिर कोई मॉडल है ना, तो ज्यादा चांस है मैक्सिमम टाइम्स क्या होगा, वो आपका ऑप्शन सही नहीं होगा, वो सबसे पहले तो नहीं आने वाला है। तो सबसे पहले जो मेरा सेंटेंस होगा उसमें क्या होगा, याद रखना हमेशा कभी भी आपका जो सबसे पहला सेंटेंस होगा उसकी शुरुआत ना सब्जेक्ट से हो रही होगी। सब्जेक्ट मतलब किसी नाउन या फिर प्रोनाउन से हो रही होगी उसकी शुरुआत। तो आपको देखते ही समझ लेना है कि ये मेरा पहला सेंटेंस हो सकता है। नाउन या प्रोनाउन का मतलब या तो वहां किसी का नाम होगा, किसी का नाम होगा, सोहन, मोहन, रोहन, प्रोफेसर फला, प्रोफेसर ढिमका, ऐसे किसी का नाम होगा, है ना। या फिर प्रोनाउन होगा, प्रोनाउन मतलब ही, she, it, I am, इस तरीके से, है ना, ये ये वाले प्रोनाउन हो गए, वी हो जाएगा, दे हो जाएगा, इस तरह से, या फिर देयर से शुरुआत हो रही होगी, ये होंगी शुरुआत में। शुरुआत में is of because on to, ऐसे नहीं हो रहा होगा। समझ में आ गई ये बात, समझ में आ गई? सर बताओ ना, प्रूफ करके बताओ ना क्या कहना चाह रहे हो। आपके सामने, आपके सामने एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन ये रहा ना, ये रहा। अब इसमें क्या है, अब इसमें मैंने ऑप्शंस को जैसे ही निगाह डाला, यहाँ शुरुआत में इन आया हुआ था, मेरे दिमाग में क्लियर बत्ती जल चुकी कि एस तो शुरू में नहीं होगा, तो मैंने इसे कट कर लिया। इसमें शुरुआत में कैन आया हुआ था, तो मुझे इतना समझ में आ गया कैन से भी शुरू नहीं होगा। तो अब जो क्यू वाला ऑप्शन था ना भाई, क्यू वाले ये दो ऑप्शन थे, डी और बी तो मेरे पहले ही कट गए, अब तो मुझे ए और बी को देखना था, बस इतना हो गया। हाँ हो गया, कितना आसान हो गया ना, आपको सेंटेंस को पूरा पढ़ने की भी जरूरत नहीं पड़ी। अच्छा सर स्टेप नंबर वन तो बड़ा आसान है, और उसके बाद क्या देखना होगा? उसके बाद ना रुको ना, थम जाओ, इतना क्लियर हो गया। इतना क्लियर होते ही ना आधे से ज्यादा आंसर तो आपको पहले ही पता चल गया। अब जो बचे हुए ऑप्शंस है ना, उसका अगला जो भी हो रहा होगा, क्यू के बाद अगर पी रखा है या आर रखा है उसको पढ़ लेना। और फिर क्या करना है, स्टोरी फ्रेम करनी है। क्या करनी है? स्टोरी फ्रेम। सर ये क्या काम है, तो बड़ा मुश्किल है। अरे कुछ नहीं करना, ये देखना जो पहले सेंटेंस में बात की गई थी, अब जो दूसरी बात है क्या वो आपस में मिलती जुलती है, क्या कोई कहानी है, कोई बात आपस में मेल खा रही है, मेल खा रही है, बस हो गई कहानी खत्म, बात खत्म। इतने में ही आप इसको आसानी से सॉल्व कर पाओगे, खुद ही समझ में आने लगेगा कि क्या है क्या नहीं है। क्लियर हो गया? क्या करा, क्या करा मैंने? सबसे पहले तो मेरा वो सेंटेंस आया जिसमें सब्जेक्ट शुरुआत में है, है ना। दूसरा फिर मैंने क्या देखा, जो नेक्स्ट मेरा जो भी ऑप्शन होगा उसमें मैंने ये देखा कि क्या कोई कहानी बन रही है, कोई स्टोरी बन रही है, अगर बन रही है तो मैं उसको पुट कर दूंगा, इतना कर दूंगा मेरा सही आंसर आ जाएगा। इसी ट्रिक को माइंड में रखते हुए मैं कुछ क्वेश्चन सॉल्व करता हूं आपके साथ, देखना कैसे सेकंड्स में आपको आंसर मिलेगा। मुश्किल से मुश्किल क्वेश्चन साथ में मिलकर अभी हम सॉल्व करने वाले हैं। याद रखने वाली एक चीज हमेशा कांस्टेंट रहेगी, वो क्या कि लॉजिकल चीजें होनी चाहिए, आपस में ना मेल होना चाहिए, बेमेल के जोड़े नहीं मिलते, किसी गधे की किसी शेर से शादी नहीं हो सकती, एज सिंपल एज दैट। आओ चलो देखते हैं ना क्वेश्चन, आओ आओ जो ये क्वेश्चन था ये देख लेते हैं आपके साथ, जो मैंने भी किया था। कहां गया, कहां गया, ये रहा क्वेश्चन। अब इसमें कौन कौन से कट गए थे, बी ऑप्शन और डी ऑप्शन तो कट ही गया था। सबसे बड़ी जो खासियत है ना इस ट्रिक की वो ये है कि जो फालतू के ऑप्शन है वो कट जाते हैं और हमें आंसर ढूंढना आसान हो जाता है। अब बचा ए आर वाला, आर तो दोनों की शुरुआत में होना ही होना है, तो पढ़ लेते हैं आर को। मेंबरशिप एंड सॉरी आर तो इतना, evidence of a crisis in a party politics, जो एविडेंस है क्राइसिस का बुरे समय का, अगर मुझे क्राइसिस का मतलब भी नहीं पता तो मैं ऐसे मान लूंगा कि क्राइसिस का जो एविडेंस है किसी पार्टी पॉलिटिक्स में। अब उसके बाद क्या, Q can be found in the decline in party, वो फाउंड किया जा सकता है पार्टी के डिक्लाइन में। क्या मैच हो रहा है? हाँ मैच हो रहा है। वैसे तो मेरे दिल ने आवाज दे दी है कि यही सही आंसर होगा, फिर भी तसल्ली के लिए ना आर के बाद एस वाला भी पढ़ के देख लेते हैं। Evidence of a crisis in party politics in the rise of anticipatory, कुछ कुछ जुड़ा नहीं, आपस में कुछ जोड़ नहीं जुड़ा। और हमने याद रखी हुई क्या चीज कि लॉजिकल सीक्वेंस होना चाहिए, आपस में कुछ मेल तो हो।
इसका कुछ मेल ही नहीं बन रहा जब मैं इसको मिलाने की भी कोशिश कर रहा हूं, इसलिए ये ऑप्शन मेरा नहीं होगा, यही मेरा ऑप्शन होगा। अच्छा अच्छा सर और क्वेश्चन कराओ, और क्वेश्चन ये लो ना, आपके CUET में आया हुआ क्वेश्चन है भाई, तो CUET वाले अगर ये वीडियो देख रहे हैं तो आप भी देख लो, और बाकी लोगों के लिए भी इक्वली इंपॉर्टेंट है। आओ देखते हैं इसमें क्या था। ये क्वेश्चन था, ये चार ऑप्शन थे, फिर ऑप्शन दे रखे थे, सेंटेंस थे, ठीक है। अब देख लेते हैं। इसमें सबसे पहला काम क्या करूंगा मैं, शुरुआत में देखूंगा कौन से सेंटेंस की स्टार्टिंग ऑफ और बिकॉज और फालतू की चीजों से हो रही है। इन वाला बी काट दो, काट दो ना बी वाला, हाँ सर बी वाला काट दो, ये तो बेकार का है, बी से तो शुरुआत होनी नहीं, तो बी से शुरुआत वाले कौन कौन से कट जाएंगे? वेट अ मिनट, इसको थोड़ा ऊपर कर लेते हैं। अच्छा बी से शुरुआत होने वाले ये भी कट गया, ए भी कट गया, बी भी कट गया, और कौन सा, अच्छा फिर ऑफ से शुरुआत होने वाले सी, सी वाला ये भी कट गया। क्या आंसर आ गया? हाय तो आंसर आ गया भाई, आंसर आ गया, पढ़ने की भी जरूरत नहीं है, आंख बंद करके लिख के आ जाओ। कितना टाइम बचा, कितना टाइम बचा? और CUET वाले पांच नंबर का क्वेश्चन आता है, पांच नंबर के क्वेश्चन को सॉल्व करने में पांच सेकंड नहीं लग रहे हैं आपके। और ये ट्रिक ना यूनिवर्सल एप्लीकेबल है, <coughs> कहीं पे भी, सॉरी, कहीं <coughs> कहीं पे भी आप इसको इस्तेमाल कर सकते हो, इसी तरीके से ये आपकी यूज हो जाएगी। और क्वेश्चन दिखाओ सर, सर और क्वेश्चन दिखाओ, मजा आ रहा है, ये क्या मिल गया हमें, आ जाओ ना, देख लो ना, आपके सामने एक और क्वेश्चन है। लॉजिकल चीजें माइंड में रखते हुए ढूंढते हैं ना। अगेंस्ट यूजिंग फ्रॉडुलेंट, अगेंस्ट से शुरुआत कभी हुई है क्या? नहीं, तो बी वाला खत्म कर दो, ये तो खत्म ही हो गया है ना। चलो बाकी के थोड़े अच्छे ऑप्शन थे, इनको पढ़ के देख लेते हैं, पढ़ के देखते हैं ना हम, पढ़ के देखते हैं। A consumer protection drive to educate, चलो ये ए हो सकता है, लेकिन ए तो ऑप्शन में है ही नहीं। फिर ऑप्शन में कौन सा है? डी, तो भाई डी को ही देखना पड़ेगा क्योंकि डी दो बार है ऑप्शन में। डी में मैंने पढ़ा the administration will soon launch. क्या एडमिनिस्ट्रेशन एक सब्जेक्ट है? हाँ हाँ, एडमिनिस्ट्रेशन किस चीज का नाम है? क्या वो क्या करेगा? वो बहुत जल्द लॉन्च करेगा। अब डी के बाद क्या ऑप्शन है? ए, एक consumer protection drive to educate, कि वो क्या लॉन्च करेंगे? कंज्यूमर प्रोटेक्शन ड्राइव। क्या ये मिल रहा है आपस में? हाँ ज्वाइंट हो रहा है, ज्वाइंट हो रहा है, तो फिर क्या बन जाएगा? डी और ए वाला बन रहा है, हाँ बन रहा है, लगा दो ना सर, लगा दो, फिर भी पढ़ के देख लो ना डी के साथ सी। तो the administration will soon launch the people about their rights and to want traders. ये क्या मतलब हुआ कि एडमिनिस्ट्रेशन लॉन्च करेगा पीपल को उनके राइट? ये तो कुछ बना ही नहीं, कोई, कोई चीज स्कीम लॉन्च होती है, कोई प्रोग्राम लॉन्च होता है, भाई ये क्या लॉन्च कर रहे हो? हम क्या कल से आपको बेवकूफ नजर आते हैं? क्या हमारा दिमाग खराब है? नहीं, हमें ट्रिक आती है, साथ के साथ लॉजिक भी आता है। क्या इस तरह का हल्का सा लेवल, हल्का सा इन्होंने उठाने की कोशिश की लेवल, लेकिन आपके सामने वो लेवल भी धाराशाही होकर नीचे गिर गया और पांच नंबर आपने यहां भी लूट लिए। बच्चों कितने क्वेश्चन करोगे, सबके आंसर अब आपके ना मस्ती में आएंगे, एकदम मजे मजे में आप करके आओगे। आओ दिखा देता हूं ना कुछ और क्वेश्चन आपके सामने। एक और क्वेश्चन है मेरे प्यारे बच्चों, इसको भी पढ़ लो ना, इसको भी पढ़ लो। एक तो फॉर फ्रेशमैन, ये वाला तो ऑप्शन हो गए नहीं, एस वाला तो काट दो, काट दो, फॉर से शुरुआत हो रही है और कुछ बन भी नहीं रहा। फॉर फ्रेशमैन सोमवार, आगे इससे पहले कोई और बात कही गई होगी ना, तभी तो फॉर आए थे, किसके लिए है फ्रेशमैन एंड ये आगे का जो वर्ड है, ठीक है।
लेकिन ये नहीं हुआ, ठीक है। अब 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 ये वाला तो कट गया। और कौन सा course on climate change at Texas, ये भी बीच की बात है कि कोर्स ऑन क्लाइमेट चेंज, ये क्या हुआ, ये भी बीच की बात है, तो क्यू वाला भी काट दूं? हाँ सर, क्यू वाला भी कट गया, बी सी कट गए, एडी बचे, यानी पी से शुरुआत होगी। पी वाला कौन सा है? सेवरल इयर्स एगो, हाँ लॉजिकल है कि कुछ साल पहले दोस्तों ये बात हुई थी, हमको भी मोहब्बत किसी के साथ हुई थी, सॉन्ग है बहुत अच्छा, ठीक है। तो सेवरल इयर्स एगो, लेकिन क्या हुआ था सेवरल इयर्स एगो? आर पढ़ लेते हैं। Professor Andrew Dessler created an introductory course, an introductory course होगा, ये शायद टाइपिंग एरर है, है ना, तो ये हो सकता है। तो पी आर क्यू एस क्या ये सही है? हाँ ये सही है। फिर भी पी क्यू के साथ, पी के साथ क्यू लगा के देख लो ना, तो पी के साथ क्यू लगाया several years ago, course on climate change at Texas University, ये तो आपस में मैच नहीं हुआ। कुछ साल पहले प्रोफेसर एंड्रयू ने क्रिएट किया था, ये तो समझ में आया। कुछ साल पहले कोर्स ऑन क्लाइमेट, ये बीच में कहां से उठ के आ गया, कुछ बना नहीं, इसलिए मेरा सही आंसर क्या हो जाएगा? पी आर क्यू एस। क्या इतना समझ में आया बच्चों? हाँ बिल्कुल समझ में आया सर। सर और क्वेश्चन करा दो ना, और क्वेश्चन करा दो। अब मैं कराना तो चाहता हूं, लेकिन अब मैं इसमें कुछ और, इस ट्रिक को और भी मजेदार और धारदार बनाने के लिए आपको कुछ बातें बताता हूं, वो सुनो। ट्रिक नंबर टू दोस्तों, मैं अब आपको बताने वाला हूं कि जब आपसे हाई लेवल के क्वेश्चन पूछे जाते हैं इसी टाइप के, तो उसमें क्या किया जाता है। अब तक वो जो आपका एग्जामिनर था ना, वो आपसे ये देखना चाह रहा था कि आपको सेंटेंस का स्ट्रक्चर आता है, क्या आपको इतना पता है, इतनी तमीज है आपको कि किसी भी सेंटेंस की शुरुआत इज से नहीं हो सकती, बिकॉज से नहीं हो रही, ऑफ से नहीं हो रही, कैन से नहीं हो रही है। वो ये देखना चाह रहा था। मेनली स्ट्रक्चर बेस्ड क्वेश्चंस थे। लेकिन जब थोड़ा सा लेवल हाई हो जाता है, या फिर बैंकिंग का एग्जाम हो गया, CAT का एग्जाम हुआ, या किसी बड़े लेवल का एग्जाम है, या कोई आपका क्वेश्चन ही टफ आने लगा, क्वेश्चन पेपर इस बार का टफ आ गया, CUET का टफ पेपर आ गया, तो मैंने आपको कुछ हिंट भी दिया था अभी जो हमने लास्ट क्वेश्चन किया उसमें लग रहा था कि दोनों तीनों हमारे सब्जेक्ट बन सकते हैं, देखा था ना? हाँ, तो इस तरह के क्वेश्चन जहां हमें मल्टीपल सब्जेक्ट्स दिए जाते हैं वहां हमें सॉल्व कैसे करना होता है, ट्रिक तो यही रहेगी, बस थोड़ा सा रद्दो बदल है, वो सुनो। ट्रिक नंबर टू क्या है, दूसरी ट्रिक क्या है मेरी, सुनो बच्चों। इस तरह के क्वेश्चन जहां पे शुरुआत में इज ऑफ नहीं है, बिकॉज नहीं है, जहां प्रॉपर बड़े बड़े सेंटेंसेस हैं, उन्हें सॉल्व करने के लिए आपको सबसे पहला काम क्या करना है, इंट्रोडक्टरी सेंटेंस आपको ढूंढना है। ये क्या होता है सर, ये किस बला का नाम आ गया? ये बला नहीं है दोस्तों, ये दवा है जो आपको मार्क्स दिलाएगी। इंट्रोडक्टरी सेंटेंस कौन सा होता है? इंट्रोडक्टरी सेंटेंस वो सेंटेंस है जो आपको लग रहा हो, पढ़ने के बाद से ही लगने लगे कि हाँ हाँ, अगर इसे शुरुआत में रखूंगा ना तो जो बात कही जा रही है वो आपस में उसका मेल हो जाएगा, वो लॉजिकल लगेगी। किस तरह के होंगे इंट्रोडक्टरी सेंटेंस, अभी करके भी दिखाऊंगा। तो उसमें ऐसा होगा जैसे कुछ साल पहले ऐसा हुआ था, जैसे इसमें भी था सेवरल इयर्स एगो, वंस, या फिर, अ, 200 इयर्स बैक, ऐसे स्टार्टिंग हो रही होगी, है ना। तो कुछ सेंटेंस ऐसे होंगे, आप आराम से एक बार गो थ्रू करोगे ना तो आपको पता चल जाएगा कि ये सेंटेंस पहले आना चाहिए क्योंकि इसमें शुरुआत हो रही है। तो हमें क्या ढूंढना है, इंट्रोडक्टरी सेंटेंस ढूंढना है कि शुरुआत में कौन सा सेंटेंस आ चुका होगा।
उसके बाद वही होगा कि लॉजिक प्रिवेल करेगा। क्या करेगा? लॉजिक प्रिवेल करेगा कि लॉजिकल कनेक्शन बैठ रहा है कि नहीं बैठ रहा सेंटेंसेस का, और वो आपको पता चल जाएगा, बहुत आसानी से पता चल जाएगा। क्योंकि आप क्या करोगे, मान लो आपने इंट्रोडक्टरी सेंटेंस एक बार ढूंढ लिया, उसके बाद आपको ये तो पता चल गया ना कि पी पहले आएगा, जो बाकी ऑप्शन है वो तो अपने आप ही गलत हो जाएंगे। यहां भी हमारी इस तरह से ट्रिक फॉलो कर जाएगी। अच्छा अच्छा अच्छा, बड़े-बड़े सेंटेंसेस में भी अगर कुछ सेंटेंस ऐसे हैं जहां शुरुआत बिकॉज से हो रही है, ऑफ से हो रही है, इनसे हो रही है, तो वो तो अपने आप ही ऐसे करके राइट ऑफ हो जाएंगे। तो ये ट्रिक तो हमारी मिलती जुलती है, आपस में एक साथ अप्लाई हो रही है, मजा आ रहा है, हम पावरफुल हो रहे हैं। हमें कोई भी क्वेश्चन दे दो आप सॉल्व कर देंगे। सर एक क्वेश्चन सॉल्व कराओ ना, आओ दिखाता हूं। याद क्या रखना, इंट्रोडक्टरी सेंटेंस पहले आएगा जहां पे मल्टीपल सब्जेक्ट्स दिखने लगे। पहले तो माइंड में यही रखना है कि सबसे पहले मेरे को जो भी प्रेपोजिशन कंजंक्शन स्टार्ट हो रहे हैं, इज ऑफ, बिकॉज, इन, ऐसे से स्टार्ट हो रहे हैं, उनको हटाना है। अगर मुझे इस तरह के सेंटेंस नहीं दिख रहे है ना, इस तरह के सेंटेंस नहीं दिख रहे हैं, तो मैं आऊंगा हमारी दूसरी ट्रिक पे। वो क्या है कि मेरे को ढूंढना है इंट्रोडक्टरी सेंटेंस कौन सा होगा, कि शुरुआत में ऐसा कौन सा सेंटेंस होगा जिससे पता चलेगा कि पूरी कहानी कही गई है, कोई बात कही गई है, उसकी स्टार्टिंग क्या हो सकती है। समझ में आया? आओ आओ देखते हैं ना। सर सर कुछ क्वेश्चन करा दो, अच्छा सा क्वेश्चन करा दो। ये रहा आपके सामने क्वेश्चन, अच्छा खासे बड़े बड़े सेंटेंसेस थे। दिस इन्वेंशन, अब यहां जैसे इन द बिगिनिंग, ये सारे ना सेम सेम से लग रहे हैं, लेकिन पहला मैंने पढ़ा this invention has helped us. कौन सी इन्वेंशन, कौन सी इन्वेंशन मुझे बताओ ना, कौन सी इन्वेंशन? ऐसे बोल दे दिस इन्वेंशन, तो मेरा ए तो नहीं होगा, ए नहीं होगा तो मेरा फायदा क्या होगा? मेरा फायदा ये हो जाएगा बच्चों कि मेरा पहला ए ऑप्शन ही कट हो जाएगा, क्योंकि किसी भी चीज की शुरुआत ऐसे नहीं होती कि दिस इन्वेंशन, ये इन्वेंशन, ये कौन सी इन्वेंशन भाई, पहले उसका इंट्रोडक्शन तो दो, इंट्रोडक्टरी तो बताओ। अब जैसे penicillin is one of the most useful drugs man has invented, ये मुझे लग रहा है, ये मुझे लग रहा है क्योंकि किसी चीज का इंट्रोडक्शन है, ये एक सब्जेक्ट भी है, किसी चीज का नाम है, दवा का नाम है, तो क्या मैं बी से शुरुआत कर सकता हूं? हां कर सकता हूं, यानी सी वाले पे मुझे लग रहा है हो सकता है, लेकिन फिर भी, फिर भी मैंने एक बार बी ऑप्शन को भी कंसिडर करता हूं। तीसरा पढ़ता हूं, in the beginning however very few people knew of this discovery. This discovery, अरे कौन सी डिस्कवरी बताया तो है नहीं, यानी सी तो मेरा नहीं होने वाला, सी तो मेरा नहीं, सॉरी मैंने गलत काट दिया ना, हाँ सी तो मेरा नहीं होने वाला, ये था ना सी मेरा, हाँ तो सी ये, ये वाला भी नहीं होगा, तो बचे ये दो। अब डी देख लेते हैं, इट्स यूज, ये भी इट्स यूज, इसका यूज, किसका यूज भाई, किसका यूज? लो जी कट गया। क्या सेंटेंस पढ़ने की जरूरत पड़ी आपको? सेंटेंस पढ़ने की जरूरत पड़ी आपको? नहीं पड़ी। क्या इंग्लिश समझने की जरूरत पड़ी? नहीं पड़ी। क्या करेक्ट आंसर मिल गया? हाँ मिल गया। क्या ये एग्जाम में आया क्वेश्चन है? हाँ एग्जाम में आया क्वेश्चन है। एक बड़े अच्छे लेवल के ऊपर पूछा गया क्वेश्चन आपके सामने प्रस्तुत था। समझ में आया, मजा आया, आगे बढ़ो सर, एक और क्वेश्चन कराओ। अच्छा ये देख लेते हैं, ये थोड़ा सा मिला जुला सा क्वेश्चन है, इसको देख लेते हैं।
अब इसमें भी वही है, I was shocked to find my house, मैं शॉक हो गया था। क्यों शॉक हो गया था? पहले की तो कोई बात बता ही नहीं रहे हो, तो क्या मैं ए वाले को लगा दूं? वैसे अच्छी बात ये थी ए मेरा डी था तो ये कट जाएगा। भाई क्यों शॉक हो गए, आपने पूरी बात तो बताई नहीं, ये तो बीच की बात है। दूसरा देखते हैं, to my astonishment I found, to से स्टार्ट हो रहा है, पहले की तो कुछ बात करो, और हमें पता था टू वाला भी नहीं होगा तो बी वाले भी काट दिए मैंने, हाँ काट दिया बी वाला। अब बचा सी, यानी शुरुआत कहीं ना कहीं सी से होगी। और एक प्रोबेबिलिटी भी बताऊं, प्रोबेबिलिटी भी बताऊं, ज्यादातर ये जो ऑप्शंस होते हैं ना, अगर इसमें सी के तीन ऑप्शन है तो कहीं ना कहीं सी पहले आएगा। एक ये एक आपको ट्रिक बता रहा हूं, प्रोबेबिलिटी बता रहा हूं, ठीक है, ये चीज भी माइंड में रखनी है आपको करते हुए। सी में क्या है, लास्ट संडे, देखो कहानी शुरू हो गई, 200 साल पहले, कुछ साल पहले, दो दिन पहले, पांच महीने पहले, शुरुआत तो करोगे ना किसी चीज से, ये शुरुआत लग रही है। लास्ट संडे क्या हुआ था, I return home late at night, मैं घर लेट आया। उसके बाद क्या हुआ, सी के बाद सर एक तो डी है और एक ए है। फिर क्या हुआ, last Sunday I return home late at night, I ran inside in fear that my house has been robbed, लेकिन I was shocked to find my house unlocked. पहले तो शॉक हुआ होगा ना, तभी तो डर लगा होगा। तो यहां पे डी के बाद ई वाला जो मेरा ऑप्शन है, सी के बाद, सॉरी सी के बाद ए वाला ऑप्शन जो है मेरा वो करेक्ट है। मिल गया ना आंसर, मिल गया। इजी था ना, इजी था ना? हाँ सर बहुत इजी था, सर बहुत इजी था। अब सर ये बहुत बड़ा क्वेश्चन है, हालत खराब हो रही, मैं हाँफ रहा हूं, लेकिन सर मैं बड़ा एक्साइटेड हूं इसको करने के लिए। कराओ ना सर, आओ चलो देख लेते हैं इस तरह के सेंटेंस को भी कि पूरे सेंटेंस चारों के चार यहां पूरे बोर्ड पर आ गए। अब देखो कितना बड़ा क्वेश्चन है, एक बार इसको पढ़ लेते हैं, पढ़ते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, कोई दिक्कत नहीं। चार ऑप्शन है और इनके ऑप्शन क्या है, ये रहे आपके ऑप्शन। इसमें सी, सी के दो बार ऑप्शन दे रखे हैं। चलो हम तो शुरुआत से पढ़ते हैं। An old mouse who was wise enough to keep his distance whispered to a friend many back. ये बीच की बात लग रही है कि एक ओल्ड माउस था, उसने ये कहा, क्यों कहा, इससे पहले का कुछ हमें रेलेवेंस नहीं है, तो वी आर नॉट श्योर कि ए वाला आएगा कि नहीं आएगा। अब इसको होल्ड पे डाला। नेक्स्ट देखा, शी होप दैट नाइट, ये तो बीच की बात थी, बी वाला तो नहीं आने का, बी तो बीच की बात थी, अचानक से उसने होप करना शुरू कर दिया, क्यों होप कर दिया, उसके पहले का तो कुछ रखा होगा ना, तो बताओ। तो बी वाला कोई सा था, चलो बी वाला था नहीं, कोई नहीं, बच गया या वरना अभी हम इसको काट देते। फिर आता है सी वाला, अ कैट, और सी के तो ऑप्शन भी आई थिंक दो बार थे ना, हाँ सी के ऑप्शन भी दो बार दे रखे हैं, ये ध्यान से पढ़ने वाला हो कि अब तो क्या है, a cat grown feeble with age and no longer able to hunt mice as she once did, thought to herself how she might entice them within reach of her paw. ये लग रहा है कि किसी की कहानी बताई जा रही है कि एक कैट थी जो कि अब बहुत वीक हो गई थी, कमजोर हो गई थी और वो शिकार नहीं कर पाती थी, तो उसने सोचा ये करा वो किया। हाँ हाँ सी लग रहा है, और सी के साथ कौन कौन से ऑप्शन में डाल के देख सकता हूं, सी के साथ एक तो ए डलेगा और एक डी डलेगा, तो क्या ये, ये तो, तो कट ही गए ना, हाँ कट ही गए। सी के साथ ए और डी डाल के देखते हैं, देखो जल्दी जल्दी आंसर हो रहा है, बहुत बड़े लेवल के एग्जाम के क्वेश्चन दे लेके आया हूं आपके लिए, आसान नहीं है ये, ये सॉल्व कर लिया तो हर क्वेश्चन सॉल्व कर लिया। सी के साथ ए, हाँ, फिर an old mouse who was wise enough, एक ये वाला आ सकता है और कौन सा आ सकता है, और कौन सा आ सकता है? सी के साथ डी आ सकता है। डी कौन सा है? Thinking she might pass herself off for a bag. हाँ, ये दोनों मैच हो रहे हैं कि भाई वो बूढ़ी थी, सब कुछ था, उसके साथ प्रॉब्लम थी, फिर उसने सोचा कि वो क्या कर सकती है, कैसे वो बहका सकती है, एक लोगों को धोखा दे सकती है, चूहे को उसको खाने के लिए। हाँ, ये प्लानिंग कर रही थी। तो क्या सी डी हो सकता है? हाँ हो सकता है सर। तो सी सी डी बी ए, क्या इसका सही आंसर हो जाएगा? हाँ सही आंसर हो जाएगा। तो ये काट दूं? हाँ काट दूं। इस तरह से क्या मुझे आंसर मिल गया? क्या मुझे पूरा पढ़ने की भी जरूरत पड़ी? नहीं, अगर पढ़ ले तो समझ आ रहा है और अच्छे से तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन यहां हमने सिर्फ लॉजिक लगाया, लॉजिक लगाया, चीजों को देखा और हमें आंसर मिलना शुरू हो गया। सर ऐसे और क्वेश्चन करा दो ना, मैं कराने के लिए तैयार हूं, मैं कराने के लिए तैयार हूं, लेकिन आपका टाइम वेस्ट नहीं करना चाहता। मैं कुछ प्रैक्टिस पेपर आपको देके जा रहा हूं, आप ना टेलीग्राम ग्रुप पे हमारे प्रैक्टिस पेपर मिल जाएगा, वहां आराम से प्रैक्टिस करना, बहुत सारे क्वेश्चन है और ये ट्रिक फॉलो करके जितने क्वेश्चन सॉल्व करोगे ना, एक तो सारे क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे, पहली चीज सारे क्वेश्चन सॉल्व होंगे। फिर स्टिल कोई डाउट आता है इंस्टाग्राम पे आप मुझसे पूछ सकते हो, कमेंट में पूछ सकते हो, और इस तरह की वीडियोस मैं लाना चाहता हूं, आपके लिए बनाना चाहता हूं, बना रहा हूं। मुझे बताओ भी कि आपको वीडियो चाहिए, इसके लिए ना वीडियो को लाइक नहीं फौरन लाइक करो, ट्रिक कैसे लगी मुझे जरूर बताओ, चैनल को सब्सक्राइब करो, जल्दी सब्सक्राइब करो ताकि इस तरह के वीडियोस आपको मिलते रहे, आपका और मेरा साथ बन जाए, अपने सभी दोस्तों में वीडियो पहुंचा दो और ये मजेदार कमाल की ट्रिक फॉलो करते रहो। मैं आपके साथ खड़ा हूं दोस्तों, लगे रहो, तैयारी करते रहो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक।